नमस्तार दोस्तों आप सभी का स्वागत है के टुएस चैनल रहें आईए देखते हैं आज की ताजा ख़बरें सवाई मादपुर जिले के गंदापुर सीटी के बार 18 के बिजैई पार्शत बै उपसवापती वीरेंद्र बीरु पुजारी का बार वाजियो बै पटवा बाजार लखेर बाजार में माला वे साफा फेना का स्वागत किया गया आईए देखते हैं संबादतागी रिपोर्ट आई परुष्रां पलाजा में जिला पुलिस अदिक्षक केशर सिंग सेखावत ने टीम गठित कर आरोपियों की तलास सिरू की और दो आरोपियों को पकड़ लिया ठाना अदिकारी अनिल गौतम ने बताये कि गद्धिनों अमन मीना की गोली मार कर हत्त्या कर दी गई जिसका मामला इस्थाने थाने में दर्ज हुआ उसके बाद आरोपियों को पुलिस ने अपने रासत में ले लिया आरोपियों से गटना है, सुनके इग्राम के अमन मीना को कुछ हमलावरों ने गूली मार कर हत्या कर दी थी, जिसके संबंध में गाउं के रादेशाम मीना ने नामजद मिल्जुमों के खिरलाब हत्या की फईयार दी थी, गटना की गंभीरता को देखते हैं स्रीमान स्पी साब ने दिनों से मिल्जुमों के ठिकानों पे लगातार दविश दी जा रही थी, आज दोपैर में सुचना मिली कि मिल्जुम रिशी और सुर्जीत अपने गाउं की तरफ आए हुए, इस सुचना पर मन्थ हरनादिकारी मैं टीम के गाउं में पहुचा तो गाउं के मोड पर दिखाई दिये, जन्हें की जापते के द्वारा रिटेंड किया गया है, मैं पूस्तास के दौरा नमान अपना जुर्म को कबूल किया, उसके बाद में उनको मुतनमाजा में ग्रफतार किया गया है, उत्तर प्रदेश के पीली भी, मैं लापरवा और गुस्खोर अधिकार द्वारा चापे मारी के दौरान, दो ट्रॉली घास अभैद रूप से जंगल कोर से ले जाते हुए पकड़ा गया, आलिए देखते हैं संबद रतागी रिपोर्ट यह है, राहमु खंतर गया, पूरी बात बताओ कब से कात्र है क्या गराए और इसे पंद्रा भीस दिंसे गाट रहे हैं कि अधर में काता है जे री इन पवली से बुसी कात रहे हैं उस्टेंग कड़ुवा रहा है, जजट है। dai कम टोटोगा देडे लोग रहा है। बिंधे सिंग ए जोब सुब गकान ज़ले कड़ुवा रहे हैं।